Welcome back to the channel Srishti Study Point. Science के 20 क्वेश्चन आज मैं फिर से लेकर हाजिर हूँ, क्योंकि डेली चैनल पर वीडियो अपलोड होती है साइंस के 20 क्वेश्चन की। वो ये वो क्वेश्चन होते हैं जो पिछले कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आए हुए होते हैं और आगे आने की इनकी संभावना है। तो यहाँ पर आज हम देखते हैं पहला क्वेश्चन। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, कार चालक की सुरक्षा के लिए प्रयोग में आने वाले वायु थैला यानी एयर बैग में क्या होता है। आजकल कार में जो होते हैं एयर बैग लगे हुए होते हैं। अगर कोई कभी एक्सीडेंट हो जाता है तो वो एयर बैग्स खुल जाते हैं और जो कार चला रहा है या जो बैठा हुआ व्यक्ति है उसकी सेफ्टी के लिए वो एयर बैग जो हैं उन एक्सीडेंट जब होता है तो उसको जो इंजरी है व्यक्ति को उस होने से रोकता है। तो इन एयर बैग्स में जो है वो सोडियम एंजाइड भरा रहता है एन ए एन थ्री। लेकिन जब कभी भी एयरबैग खुलते हैं तो ये जो है वो नाइट्रोजन में चेंज हो जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, नाइट्रोजन में चेंज हो जाता है। और ये बड़ी जहरीले जहरीला पदार्थ है और ये वाइट कलर का होता है, इसको याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि ये किस में चेंज हो जाता है, तो नाइट्रोजन में चेंज हो जाता है जब ये एयरबैग खुलते हैं तब। जब दूध खट्टा हो जाता है तो उसका पीएच स्तर कितना होता है, तो छः से कम पीएच स्तर होता है। अब छः से कम पीएच स्तर में आप बताइएगा एसिडिक हुआ कि बेसिक हुआ, क्योंकि एसिड और बेस में ये मैं बता चुकी हूँ कि सेवन पीएच से कम वाले को क्या कहते हैं, सेवन पीएच से ज़्यादा वाला जो है एसिड होता है, बेस होता है, वो सब बता चुकी हूँ। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, किस विधि के द्वारा पानी और शराब के मिश्रण को अलग किया जाता है। अगर पानी और शराब मिले हुए हैं तो इनको जो है आसवन डिस्टिलेशन डिस्टिलेशन मेथड जो है इसे इंग्लिश में कहते हैं, इसके द्वारा अलग किया जाता है। यानी कि डिस्ट इसको जब गर्म करेंगे तो पानी अलग हो जाएगा और शराब शराब अलग हो जाएगी, तो डिस्टिलेशन मेथड इसे कहते हैं। यहाँ पर यह है कि हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया, एडवर्ड टेलर ने। ये क्वेश्चन पहले भी मैं बता चुकी हूँ। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक कौन सा कौन से प्रकार का कोयला पाया जाता है, तो बिटुमिनस प्रकार का। अब ये बताइएगा बिटुमिनस प्रकार का जो कोयला है इसमें कार्बन की कितनी मात्रा होती है। सबसे भारी तत्व कौन सा होता है, तो ये ऑस्मियम जो है वो सबसे भारी तत्व होता है, इसे ओ एस इसका सिंबल है। अगला है एप्सम साल्ट, यानी कि जो हम लोग सेंधा नमक की बात करते हैं, यहाँ पर सेंधा नमक है ये, ठीक है, सेंधा नमक इसे कहते हैं। ये किसका अयस्क है, तो मैग्नीशियम का, क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें मैग्नीशियम क्लोराइड होता है। जैसे जो नॉर्मल नमक होता है उसमें एन ए सी एल होता है, कैल सोडियम क्लोराइड, और जबकि इसमें क्या है, मैग्नीशियम क्लोराइड। एप्सम साल्ट, सेंधा नमक की बात हो रही है, सेंधा नमक को कहते हैं एप्सम साल्ट। तो और जिप्सम की बात हो रही है, gypsum plaster of Paris related, तो ये किसका है, इसका ये कैल्शियम का है। इसके बाद है सभी अम्लों में कौन सा तत्व समान रूप से मौजूद होता है। अम्लों की बात हो रही है एसिड में, जैसे एच सी एल है, H two S O four है, इसमें क्या चीज़ है भैया, एच एन ओ थ्री है, तो क्या चीज़ समान रूप से होता है, इसमें जो हाइड्रोजन है वो हर आपको अम्ल में मिलेगा। देखो इसमें एच है हाइड्रोजन, इसमें भी हाइड्रोजन, इसमें भी हाइड्रोजन।
तो यहाँ पर ये है, यही आंसर है। गेहूँ में कौन सा अम्ल होता है? तो ग्लूटामिक अम्ल होता है। ये बड़ा कॉमन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंदूर का रासायनिक घटक क्या है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आता है। इसमें मर्क्यूरी सल्फाइड कह लीजिए चाहे मरकरी सल्फाइड कह लीजिए, ये होता है रेड कलर का, ठीक है। तो इसमें जो रासायनिक घटक होता है सिंदूर में, सिंदूर रेड कलर का होता है तो मर्क्यूरी सल्फाइड होता है। और मर्क्यूरी सल्फाइड को यहाँ पर बताऊँ, वर्मिलियन भी कहते हैं। वर्मिलियन अगर लिखा हुआ आ जाए तो भी आप मरकरी सल्फाइड सोचिएगा। कभी-कभी ऑप्शन में ये ना देखकर ये दे दिया जाता है और व्यक्ति ये पढ़ के जाता है, इसलिए मैं यहाँ सारे ऑप्शन आपको बता रही हूँ। सोडियम क्लोराइड आ गया, देखिए N A C L, N A C L के का जो विलयन है अगर हमने बनाया तो उसके पीएच का स्वभाव कैसा होगा? न्यूट्रल होता है, ठीक है। अब न्यूट्रल क्यों होता है ये बताइएगा, ठीक है। N A C L, N A C L पर कोई चार्ज है नहीं है ना, तो इस चीज़, इस चीज़ को दिमाग में रखिएगा। अगला है बैंगन का रंग किस लवक के कारण, यहाँ पर पूछा जा रहा है, जो है वो बैंगनी होता है, ठीक है। तो जेंथोसाइनिन जो लवक है, ठीक है, उसकी वजह से क्लोरोप्लास्ट की बात हो रही है यहाँ पर, लवक का मतलब तो जेंथोसाइनिन उसमें होता है, इसलिए बैंगन बैंगनी होता है। टमाटर किस वजह से लाल होता है? तो लाइकोपीन के कारण। हर जो सब्जी का रंग या किसी का रंग है तो उसका अलग-अलग लवक होता है, याद रखिएगा। धान के खेतों में कौन सी गैस निकलती है? मुक्त होती है मीथेन, बड़ा इंपॉर्टेंट है, तभी तो धान की खेती में कहते हैं मीथेन गैस निकल रही है, एनवायरनमेंट के लिए अच्छी नहीं होती है। प्रथम विश्व युद्ध के समय किसका उपयोग जो है रासायनिक अस्त्र के रूप में किया गया था, किस गैस का? तो ये मस्टर्ड गैस है, C four H eight C L two S, ये इसका फॉर्मूला है, इसका उपयोग किया गया था और इससे कहते हैं लगभग पिचासी प्रतिशत लोगों की मौत हुई थी इसकी वजह से। इसे सरसों गैस भी कहते हैं, मस्टर्ड माने सरसों होता है ना, तो इसे सरसों गैस भी कहते हैं। इसका ये फॉर्मूला है और इसको उपयोग में किया गया था। लोगों की जो है फेफड़ों में और आँखों में, आँखें इससे ख़राब हो गई थी, फेफड़े ख़राब हो गए थे, तो ये यहाँ पर है, तो ये दे रखा है। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? मोस्ट कॉमन हाइड्रोजन, और इसी हाइड्रोजन को अब क्या किया जा रहा है, ईंधन के रूप में उपयोग करने की बात की जा रही है, क्योंकि ये बड़ा सेफ जो है वो तत्व है, इसलिए ये क्वेश्चन आता है। ये आया है कि किसका उपयोग करने की कोशिश की जा रही है। डीप्थीरिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? तो गले को। गले में जो है डिप्थीरिया, गले में इन्फेक्शन हो जाता है बहुत ज़्यादा डिप्थीरिया की वजह से, आ, मतलब जो गले के अंदर जो हमारी घाटी कह लीजिए उसके पास में। इसके बाद यहाँ पर है एस, जो एस्कॉर्बिक एसिड है उसकी कमी से कौन सी बीमारी होती है? एस्कॉर्बिक एसिड कौन सा विटामिन को कहते हैं ये भी बताइएगा, मैं विटामिन की वीडियो है। स्कर्वी जो है स्किन से संबंधित बीमारी है, याद रखिएगा, ठीक है, स्कर्वी हो जाता है। इसके बाद कोशिका के केंद्रक के अलावा आ, किस कोशिकांग में डीएनए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीएनए कोशिका के आपको न्यूक्लियस में तो मिलेगा, सेल के सेल न्यूक्लियस में तो मिलता है, उसके अलावा और किसमें है? तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में भी आपको डीएनए मिलता है। फिर इस यहाँ इक्कीसवां क्वेश्चन है, मृत मछली से अगर मछली मर गई है उससे निकलने वाली जो दुर्गंध होती है मछली के, आप कहीं मछलियाँ बिक रही हो वहाँ पर जाके देखिएगा, तो कौन सी दुर्गंध आती है किसी यौगिकों की? तो ये अमोनी जो अमीनो यौगिक होते हैं, यौगिक होते हैं, उसकी जो है दुर्गंध आती है, अमोनिया जैसी। तभी तो जब बारिश वगैरह हो तो मछली की जो मरी मछली जैसी दुर्गंध आती है चारों तरफ, तो वो यहाँ पर यही बात है। तो इक्कीस क्वेश्चन मैंने आज आपको बताए हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों को, और चैनल पर एक बार विजिट भी कीजिएगा। इससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियो साइंस से रिलेटेड चैनल पर अपलोडेड है। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक ले नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।